तो हेलो दोस्तों तो कैसे हैं आप लोग एक बाद फिर से बहुत बहुत स्वागत है आप सब का तुमारे भाई की चैनल पे जिसका नाम है ग्रिनेट किलर्स तो दोस्तों बहुत दिन से आप सब लोग कह रहे थे कि ग्रिनेट भाई अपनी इंवेंटरी दिखाऊ ठीक है आपको अपने सारे आउटफिट्स दिखाऊंगा मेरे कौन से गन कितने अपग्रेट्स हैं वो सारे चीज़े दिखाने वाला हूँ तो दोस्तों वीडियो को पूरा देखना आपका बहुत ज़्यादा पसंद आने वाला है और दोस्तों अगर अभी तक इस वीडियो को ला आगे बिना किसी देरी के तो दोस्तों चलिए सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ मेरे फ्रेंड लीट्स में कौन-कौन से लोग है ठीक है तो सबसे पहले मैं आपको अपना फ्रेंड्स रिवील कर रहा हूँ ठीक है तो देख लो दोस्तों ये लोग हमारे इस फ्रे हम तब एड करते हैं जब हम स्ट्रीम करते हैं जी हां दोस्तों आपने बिल्कुल सही सुना इसमें से बहुत सारे लोग आप लोग होंगे जो अभी इस वीडियो को देख रहे हैं ठीक है तो कमेंट करके बताना कि कौन किस-किस लोगों का नाम यहां पर आया है ठीक है तो जर करना कि आपका नाम यहां पर आया है ठीक है तो आपको यह कैसा लगा जरूरी कमेंट करके बताना भाई लोग ठीक है और एक वर कमेंट जरूर से करना कि आपका नाम यहां पर आया यह नहीं आया ठीए क्योंकि मैं जानना चाहता हूं कि आप लोगो का नाम यहां पर आया कि नहीं और इसके दोस्तों मैं यह भी कहना चाहूं कि जासा कि आप सब को पता है कि मेरे दूसरे चैनल पर बैटल पास का गीवेवे चल रहा है जी हां दोस्तों मैं अपने दूस होता है ठीक के color वगेरा आई ब्रोज हो गए डाड़ी में मेरे को ये battle pass में नहीं कुछ बाल मिले हैं मैंने अभी तक दो battle pass भाई किया है तो ठीक है उसमें से मुझे ये दो तीन बाल जो है मिले हैं और बहुत सारे hair मेरे अभी कि आपके सारे hair खुले हैं कि नहीं जरूर मेरे को comment करके बताना मेरे सारे hair तो अभी तक नहीं खुले हैं ठीक है दोस्तों तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं देखते हैं मैं आगे और क्या देखने को मिलता है फिलाल तो यह आपको यह कहना चाहूँ कि देखो मेरे को यह दो जो है यह दोनों बहुत ही ओपी लगता है अब हम आज आता है यहाँ पर हमारे यहाँ चाहा है क्या आप लोगों के पास इंडन टीम वाला जर्सी है कि नहीं जरूर कमेंट करके करके बताना ठीक है कि सब्सक्रिटेस है कि मेरे कुछ परहों और यह मेरे कुछ पती तक नहीं मिलें हैं। यहने कौच cm और यह स्कीन की कलर रही है तो आप सो को पता ही है कि किस की स्कीन की कलर कैसी है ठीक है दोस्तों और यहां पर हम कुछ बात कर लेते हैं हमारे हेर स्टाइल के बारे में और फिर हमारे बीएट्स के बारे में तो यहां पर देख सकते हो दोस्तों अब हम आचुके हमारे कैप वा नहीं है ठीक है दोस्तों तो यहां पर मेरे इतने आप जैसा कि आप देखी चुके हो तो यह सब मेरे लॉक है और यह बहुत सारे अनलॉक भी है तो दोस्त आपको मेरे इंवेंटरी अभी तक कैसी लग रही है जरूर कमेंट करके बताना ठीक है कमेंट जरूर से करना कि अभी तक आपको मेरी inventory कैसे लग रही है और यह है हमारे भाई कुछ घूसे मतलब जो हमारे hand gloves होते हैं तो यह भी मेरे बहुत सारे खुले हुए है और बहुत सारे नहीं भी खुले हैं ठीक है जैसा कि मैं आप सो को यहां पर दिखा दे रहा हूँ तो यहां पर बहुत सारे मेरे खुले हैं बहुत सारे नहीं अब हम बात करने हैं वेस्ट की तो वेस्ट मेरे लगबग सारे खुले हुए हैं बस last का जो एक row है वो मेरे locked है और I hope कि वो भी बहुत जल्दी मैं खोल लूँगा उसको ठीक है दोस्तों अब आप जरूर कमेंट करके बताना है कि आप लोग का कितना खुला हुआ है और कितना नहीं खुला हुआ है ठीक है भाई लोग तो मेरे तो इतना ही खुले हुए हैं और यहां पर मैं सूज की बात कर लेता हूँ सूज भी देखेलो मेरे पास लगबा अर्फरिय की सूज हैं जो आप के पास होगी आई होप। आपके पास हो बादी चीज़ होगी, जब कमेंड करके बताना अब अब चीज होगी आउटफिट है consolidate जो भी हमाई बैटल पास से मिलता है वह मैंने सारे collect किया हुए गिली सूट भी है, मेरे पास इंस्पेक्टर वाला उट 7 बी ऑफिड भी है kankाल भी है लेकिन दोस्तो मीरो को जोकर वाला उट रभी अभी तक नहीं मिला है जो मेरा फेबरेट है और मुझे जोकर वाला उट्विट चाहи है पता निमूजे ये कब देखने को मिलेगा तो दोस्तों ज़रूर कमेंड करके बताना कि आपको मेरा आउटफिट वाला section कैसा लगा और आपका क्या-क्या खुला हुआ है तो चलिए अब हम आज आते हैं हमारे gun वाले section में तो दोस्तों देखो hands gun में मेरा मेंगनम है और यहां हमारा desert eagle है यह दोनों मेरा max हो चुका है अब ग्रेड में और बाकी यह जो दो है यह भी नहीं हो है टेक 9 और hunting pistol में को करना है ठीक है तो यह अब हम आगे चलते हैं राइफल में तो दोस्तों जैसा कि अपने और राइफल में देख रहे हैं और राइफल में मैंने अपना टेवर को अपग्रेड करके रखा है जी हां दोस्तों उसका reason यह है कि हम लोग को जंगल वाले मैप में और मिनी आउटपोस मैप में सबसे ज्यादा टेवरी देखने को मिलता है इसलिए मैंने इसको अपग्रेड कर दिया है हाला कि अब मैं जो अगला अपग्रेड करना चाहता हूं ठीक है अब हम आते हैं इसको मेरे को फुल अपग्रेड करना है वह अब भी बस एट लेवल पर जैसा कि अब लोग देख सकते हो ठीक है दोस्तों और हम आगे चलते हैं तो आगे हमारा स्नाइपर से तो स्नाइपर में दोस्तों मेरा M24 फुल मैक्स है ठीक है या फिर आप M14 कहा सकते हो फुल मैक्स है लेकिन जो मेन स्नाइपर उसको मुझे मैक्स करना है हाला कि इसके लिए बहुत सारे कॉइंस मांग रहे है इसलिए मुझे तो टाइम लग रहा है बट बहुत जल्दी मैं भी इसको फुल मैक्स करी दूंगा ठीक है दोस्तों अब हम चलते है हमारे स्पेसल वाले टायर प भी नहीं कर रहा हूं रॉकेट लांचर को में अफग्रेड करना चाहता हूं ठीक है मिनी गन को भी करना चाहता हूं और सोग उनको तो सब करना ही चाहते हैं और मचेती सब का अफग्रेड होता है और यह है मेरा दोस्तों inventory आई होप कि आपको अच्छा लगा हूँ ठीक है एक बार कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको मेरी inventory वीडियो कैसी लगी और कौन से गन को मेरे को अफग्रेड करना चाहिए एक बार ज़रूर यह भी कमेंट में बताना कि घिरनेट भाई आपको यह वाले गन को अगला अफग्रेड करना चाहिए ठीक है दोस्तों तो जय हिंद जय भारत बाई बाई गाइस टेक केर